फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ क्रिस्पी चना टी टाइम स्नैक्स, जो बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही जल्दी बनता है। इसके लिए मैंने लिया एक कटोरी चना, उसे धो के रात भर भीगने रख दिया। ये है एक स्ट्रिप करिया पत्ती, चावल आटा, Cornflour, तेल, chat masala, एक पिंच हल्दी, अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक, हरी मिर्च और कुछ लहसुन की कलियाँ। सबसे पहले मैं चने को अच्छे से धो के इसे प्रेशर कुक करूँगी चार पाँच विज़ल आते तक। चा चना पक चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो स्पून चावल का आटा और दो स्पून Cornflour. अगर आपके पास Cornflour नहीं है तो आप मैदा यूज़ कर सकते हो, बट चावल का आटा कंपलसरी है। उसके बाद हाफ स्पून नमक और एक पिंच हल्दी, ये मैंने सिर्फ कलर के लिए डाला है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। फिर उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट एक स्पून डाल के मैं इनको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसमें पानी नहीं डालना है, जो चने में नमी होती है उसी से उसको हमें मिक्स करना है। अब मैंने रखा एक पैन, पैन रख के इसमें डाला है तेल। तेल गर्म होने रख दिया। अब चने को मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि सारे
चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब तेल गर्म हो गया, मैंने इसमें लहसुन को दरदरा कूट के डाला है। लहसुन से इसमें फ्लेवर बहुत अच्छे से आएगा। लहसुन को बहुत क्रिस्पी होते तक नहीं फ्राई करना, सेवेंटी परसेंट इसको हमें फ्राई करना है। मैं इनको निकाल ले रही हूँ प्लेट में। सेम इसी तरीके से अब मैं हरी मिर्च को भी फ्राई करूँगी। हरी मिर्च को भी मैंने बीच में से काट लिया है, काट के मैं इन्हें भी सेम वैसे ही फ्राई कर रही हूँ सेवेंटी परसेंट तक। हमें बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं फ्राई करना है। मिर्ची भी हो गए, मैंने इन्हें, इन्हें भी निकाल लिया। अब मैं करिया पत्ती को भी फ्राई कर रही हूँ। करिया पत्ती बहुत जल्दी हो जाता है, जस्ट इसे गर्म तेल में दो तीन बार डिप करो, हो जाएगा। करिया पत्ती को भी मैंने निकाल लिया है, करिया पत्ती भी क्रिस्पी हो गए। अब इसी ऑयल में मैं थोड़ा थोड़ा करके चनों को डीप फ्राई कर रही हूँ, तब तक जब तक कि चने क्रिस्पी ना हो जाए। चने को क्रिस्पी करना ज़रूरी है, तभी टेस्ट बहुत अच्छे से आएगा और चने बहुत क्रिस्पी लगेंगे, क्योंकि इसके ऊपर Cornflour और चावल के आटे का कोट लगा हुआ है, तो क्रिस्पी बनना ही है और टेस्ट भी बहुत अच्छा रहेगा। आप इसे as a tea time snacks बना सकते हो, बच्चों को ब्रेकफास्ट दे सकते हो, या कहीं हम बाहर घूमने जा रहे हैं तो बच्चों को एज अ स्नैक्स बना के दो, बाहर का ख़रीद के खाने के इसे अगर हम लोग घर में बना के देंगे तो ये हेल्दी भी रहेगा प्लस टेस्टी भी रहेगा। अब मैंने वो चने निकाले, सेम उसी तरीके से मैं बाकी सारे चने भी फ्राई कर लूँगी। ये चने बहुत जल्दी बन जाते हैं, बस थोड़ा सा चनों को भिगो के पकाने में ही टाइम लगता है, अदरवाइज़ फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब हमारे सारे चने बन के रेडी है। मैंने निकाल रही हूँ एक प्लेट में, प्लेट में निकाल के अब मैं सारी चीज़ें इसमें मिक्स करूँगी। मैंने लिया है प्लेट, प्लेट में डाल रही हूँ हमारे फ्राई किए हुए चने। चने डाल के अब मैं इसके ऊपर डालूँगी लहसुन, हरी मिर्च और करिया पत्ती डाल के ऊपर से डालूँगी थोड़ा सा chat masala. हमारे बहुत
टेस्टी यम्मी लहसुनी चना या क्रिस्पी चना बनके रेडी है। आप भी इसे बनाइए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.